Hello students, welcome back to my YouTube channel. Today we will do the central idea of the poem Lines Written in Early Spring by William Wordsworth. Uh, तो ये जो पोएम है वो uh, प्रकृति प्रेमी विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी है और उन्होंने इस कविता में ये कहने की कोशिश की है कि जो इंसान है वो प्रकृति से दूर होता जा रहा है क्योंकि वो आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में जो मटेरियल थिंग्स हैं उनको जुटाने में लगा हुआ है, जिसकी वजह से उनका जो पीस ऑफ माइंड है वो ख़त्म हो गया है, वो प्रकृति से बिल्कुल जो है जुदा हो गया है। इसलिए अगर उसे पीस ऑफ माइंड जो है वो लेना है और अगर उसे प्रकृति की तरह ही जो है उन्मुक्त अवस्था में रहना है और लाइफ को एंजॉय करना है तो उसे प्रकृति के नज़दीक जाना होगा और उससे सच्चा प्यार जो है वो बढ़ाना होगा। तो चलिए करते हैं इस पोएम को। The central idea of the poem is that man's separation from nature is the main cause of all his evils and worries. कि जो मनुष्य है उसका प्रकृति से अलग हो जाने की वजह से ही उसको बहुत सारी जो उसमें कमियां आ गई हैं, उसको बहुत सारे जो दुख आ गए हैं। Man has become greedy for material things और वो मटेरियल थिंग्स के लिए बहुत ही लालची हो गया है। He is always busy in earning money and has no peace of mind. वो हमेशा ही पैसा कमाने में लगा हुआ है और उसे जो पीस ऑफ माइंड नहीं है। He lives away from the beauties of nature. वो प्रकृति की सुंदरता से दूर रहता है। So he is not able to enjoy the beauty of nature. इसीलिए वो जो प्रकृति है उसकी ब्यूटी को एंजॉय नहीं कर पा रहा है। He should develop true love for nature. उसे क्या करना चाहिए? प्रकृति से सच्चा प्यार। He must go back to nature if he wants to regain his lost happiness. अगर वो अपनी जो खोई हुई खुशी है उसको दोबारा प्राप्त करना चाहता है तो उसे दोबारा नेचर के पास जाना पड़ेगा, नेचर से प्यार करना पड़ेगा। Nature is his friend and guide. Nature उसकी जो दोस्त है और उसकी मार्गदर्शिका है। He will live happy and carefree as nature herself is. और वो खुश रहेगा और आ, आ, जो है चिंता मुक्त रहेगा अगर वो प्रकृति से प्यार करता है तो। उसी तरह से जिस तरह से प्रकृति उन्मुक्त अवस्था में जो है आ, वो रहती है। Such was Wordsworth firm belief and nature's holy plan. और यही जो वर्ड्सवर्थ थी उनका पक्का विश्वास था, पक्का यकीन था कि अगर नेचर की गोद में हम जाएंगे, नेचर से प्यार करेंगे तो हम खुश रहेंगे, हमारा जो दिल है वो खुश होगा और आ, हम हर तरह की बीमारी से मुक्त हो जाएंगे। और यही शायद प्रकृति का पवित्र जो योजना थी कि इंसान उससे प्यार करे। So this was all about the central idea of the poem Lines Written Early Spring तो उम्मीद करती हूँ आपने ये वीडियो एंड तक देखा होगा और आपको समझ भी आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then good bye, have a nice time.